पूपियारे विचों कैसे हैं आप लोग आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लास इसको जोए करने होंगे आज की क्लास आपकी बहुत ही इंपोर्टेंट है सारे प्रस्ण आप के लिए बहुत ही महत्पूर है और आज आप लोगों के लिए बहुत सारे प्रस्णों को लेकर उपस्तित हैं चलिए सिरुवात करते हैं आज के क्लास की और आज आपका पहला प्रस्ण है बर्स 1949 के दिल्ली घोष्णा पत्र के संदर्व में कौन सा कतन है जो सही नहीं है आपके सामने है आपसंस पहला है दिल्ली घोष्णा पत्र नहीं गोल में सम्मेलन में भाग लेने के लिए सर्थ प्रस्तुत की दूसरा कहरा दिल्ली घोश्रा पत्र के अनुसार गोल में समेलन का उद्देश इस बात पर चर्चा करना था कि डोमीनियन इस्टेट दिया जाएगा या नहीं तीसरा दिल्ली घोश्रा पत्र में राजनीतिक कैदियों के लिए छमादान की मांग की गई थी और चौता कहरा कि कोई भी ऐसा नहीं है जो गलत हो यानि की सभी सही है तो बताएंगे कौन सा है जो आपका सही हो जाएगा यानि की कौन सा है जो सत्य नहीं है और ये सारी चीजें आप लगभग लगभग जो है पढ़ चुके हैं तो इसमें आप लोगों को कोई दिकत नहीं होना चाहिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं तो निश्चीदियों चलो याद रखेंगे क्या है जो सही नहीं है तो आपका केवल और केवल जो दूसरा है ये सही नहीं है दिल्ली घोशना पत्र में आप लोगो को बताई थी गाधी इर्विन समझोते वाल लोग अपरादी गत्विधियों में सनलिप्त थे उनको नहीं छोड़ने की बाद दिल्विन्ने की थी दूसरा जो कह रहा है यह क्यों गलत है चुक्षिंश को पता है कि जो आपका गोल में सम्मेलन था यह क्यूं बुलाया गया था साइमन कमिसन के रिपोर्ट पर विचार करने के लिए और इस पर बिचार करने के बाद आगे जो है वो उसका काम कैसे चले कैसे संविधान बनेगा कैसे हां का प्रसासन चलेगा उसके लिए आया था ना कि डोमिनियन इस्टेट के लिए तो ये सही नहीं है बलकि ये साइमन कमिशन के रिपोर्ट पर बिचार करके के दिल्ली प्रस्ताओं के संबंध में क्या सत्ते हैं आपको ये बताना है और ये भी आपके लिए काफी बेहतरिन प्रस्न है आपका पहला आप्सन है इसने प्रिथक निर्वाचन मंडल के अस्थान पर संयुक्त निर्वाचन मंडल प्रस्ताओं का समर्थन किया था दूसरा इसमें तीन नए मुस्लिम बाहुल वाले प्रांतों या था जैसे सिंध, बलुचिस्तान और उत्तर पस्चिम सीमा प्रांत के गठन का आहवान किया तीसरा करा दोनों बाते सही है और चौथा करा कोई भी सही नहीं है आपको बताना है कि आपका कौन सा है जो सत्य हो जाएगा मुस्लिम लीग ने दिल्ली प्रस्ताओं के संबन में कौन सा बात है जो आपका सत्य है तो ये भी आप लोगों को बिल्कुल याद रखना है कि यहाँ पे जो लिखी हुई बाते हैं ये बिल्कुल दोनो दोनो बाते बिल्कुल सही हैं आप लोगों को याद होगा आपका जो नहरू रिपोर्ट आया था इसी के समकच इन्होंने गोश्रा मांग भी रखी है मुस्लिम लीग ने 1927 में इन्होंने क्या किया है एक मांग रखा है जिसमें इन्होंने चार बाते पर स्युक्ति निवाशन मंडल प्रस्ताओं का समर्थन किया था इनोंने साथ ही इसमें तीन नए मुस्लिम बाहुल प्रांतों जैसे सिंद बलुचिस्तान और तरपस्चिम प्रांत के गठन का अहवान भी किया गया था ये भी आपका सही है इसके लाव इनोंने पंजाब और बंगाल में मुसल्मानों को उनकी आबादी के अनुपात में प्रतने धित्तों देने की बात भी कही थी और साथ ही कहा था कि केंद्रे विधान सभा में मुसल्मानों को एक तिहाई प्रतने धित्तों मिलना चाहिए तो दोनों बाते बिल्कुल ही सही है साथ ही ये भी याद रखेगा कि विधान सभा में एक तिहाई प्रतनेध्यतू की बात भी कही है और साथ ही पंजाब ओर बंगाल में मुसल्हानों को उनकी आबादिक अनपात में भी प्रतनेध्यतू देने की बात कही थी चार one दिली प्रस्ताऊ में Muslim League के द्वारा रखी गई थी अगला Question देखे वेबल योजना से है और ये भी आपके लिए काफ ही important है पहला है आपको बताना है क्या सही नहीं है वेबल योजना करता किसंदर में क्या सत्य नहीं है आपको ये बताना है पहला है के अंतरिम राष्टिय सर्कार के समान कारी करती दूसरा कहरा है कारीकारणी में मुसल्मान सदस्यों कि संख्या स्वर्ण हिंदुrekες दूसरा करा विदेश्य मामलो जिसमें जन जातिं वामले समलित हो भारतियों को सोप जाने थी चौथा कह रहा है कि कोई भी ऐसा नहीं है जो कि आपका गलत हो यानि कि सभी सही है आपको बताना है कौन सी बात है जो बेवे लेवजना के बारे में सही नहीं है फटा-फट उत्तर दीजेगा आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए कि आपका जो बेवे लेवजना है ये क्या है इसमें कौन सी बात है जो नहीं की गई है तो आई याद रखें कि बचलोग तीसरा सही नहीं है पहला बिल्कुल सही है इसमें वायसराय के कारी-कारी परिशत को पुनर गठित करना था जो एक अंतरिम राष्टे सरकार के समान कार करती दूसरा भी सही है कारे-कारडे में मुसल्मान सदस्यों की संख्या स्वड हिंदों के सामान होती ये बात भी बिल्कुल सही है आपका तीसरा सही नहीं चुकि बिदेशी मामले तो देने थे लेकिन उसमें जंजातिये मामले को समलित नहीं किया गया था याद रखेगा बिदेशी मामले तो देने की बात इन्होंने कही लेकिन इन्होंने क्या कहा है कि आपके जो जंजातिय मामले हैं इसमें इसको सामिल नहीं किया गया है जंजातिय और साथी सीमा वरती जो मामले हैं ये नहीं सामिल किया गया था ये कहरा है कि जंजातिय मामले भी समली थे तो केवल विदेशी मामले हैं जनजातिय और सीमावरती मामलों को इसमें सामिल नहीं किया गया था तो इसलिए आपका ये तीसरा जो है ये गलत हो गया है पहला और दूसरा बिलकुल सही है इसमें आप लोगों कोई दिकत नहीं होना चाहिए तीसरा सही है कि विदेशी मामले दि नहीं दिया गया नेक्स देखिए निमलिखित में से कौन सा कथन सही है पहला कांग्रेस ने बेलगाम अधिवेशन में गाधी जी की पहल पर विधान परस्दों में प्रवेश का विरोध बंद करने का नेस्चे किया तथा कारी करताओं को चुनाव लड़ने और मतदान करने क इजा जद्दी गई दूसरा करा दिल्ली में कांग्रेस के अधिवेशन में घोशना की गई कि स्वराज नेता कांग्रेस की अभिनंग के रूप में कांग्रेस के नेतरुत में विधान मंडल में अपना काम करते रहेंगे और तीसरा करा दोनों बाते सही है और चौथा करा क कोई भी सही नहीं है, आपको बताना है कि क्या है जो आपका सही हो जाएगा, और ये भी आपके लिए काफी गोड प्रस्न है, इतनी गोड़ता से आप लोग स्टड्य नहीं करते हैं, तो इसलिए आपको ऐसे कॉश्चन साल्व करने में दिखत होता, लेकिन ये काफी अंडरि अधिवेशन में क्या किया है यहाँ पे गाधी और जो है दास जो आपके चितरंजन दास हैं और गाधी चितरंजन दास और गाधी के बीच एक समझाता हुआ जिसके द्वारा उन्होंने कहा कि जो स्वराज नेता है कांग्रेस के अभिन अंग की रूप में कांग्रेस के नेत बिधान मंडोलों में अपना काम करते रहेंगी ये कब किया गया है बेल गाम अधिवेशन में जहां गाधी जी अत्रचिता कर रहे हैं और यहां पे सी आर दास जो है जो स्वराज दल के संस्थापक हैं इनके बीच समझाता हुआ और यहां पे गाधी जी ने इजाज़त दे दिया की जो स्वराज नेता हैं ये कांग्रेस के अभिन अंग की रूप में कांग्रेस के नेत्रित में विधान मंडोलों में अपना काम करते रहेंगी दूसरा जो है इसका सेम अपोजिट है यानि कि 1923 में दिल्ली में कांग्रेस के अधिवेशन में घोशना की गई कि गया है ये दिल्ली कांग्रेस अधिवेशन में जो घोशना की गई है वो यहां से है और कांग्रेस ने बेलगाम अधिवेशन में गांधी और दास के बीच जो बात होई है वो आपका यहां से है तो इस तरह से दोनों बाते एक्सचेंज हो गई है इसलिए दोनों बाते दास पैक्ट हुआ था जिसमें ये बात की गई कि विधान सभाओं के भीतर स्वराज पार्टी को कांग्रेस के नाम तथा उसके अभी नंग की रूप में कारी करने का अधिकार प्रदान किया जाएगा और सितंबर 1923 में दिल्ली में एक विशेस कांग्रेस अधिवेशन हुआ था जिसके तहत गाधी जी के नेतरित में सुराजियों को कांग्रेस का एक सम्मो के रूप में चुनाव लड़ने की अनुमती दी गई और सुराजियों ने भी केवल एक सर्त को छोड़ कर कि वे बिध परसुदों में भाग नहीं लेना है इसके लाव आप जो भी कहेंगे हम सब कुछ स्वविकार करने के लिए तयार है तो याद रखेंगे बचलों बहुत इंपोर्टेंट ये सारे तत्य थे अगला क्वेशन देखिए दूतिय विश्युद्ध के संदर में कौन सा कथन है ज ये वास सही है कि दूतिय विश्युद्ध के दाउर भारतेंट ये जनता को अभाव और अकाल का सामना करना पड़ा तीसरा करा है या आकाल भारतिय पूझी वात के लिए ठहराओ का दौर था क्योंकि कई प्रकार के युद्धि चैनित सरकारी बंदिशों का सामना करना आपको ये बताना है अच्छा क्या सत्य नहीं है ये बताना है देखें ध्यान दीजेगा क्या सत्य नहीं ये बताना क्या पहला सही नहीं क्या दूसरा सही नहीं क्या दोनों सही नहीं या कोई भी ऐसा नहीं जो सही नहीं है तो आपका जो सही नहीं है वो दूसरा सही नहीं है चुकि इस काल में भारती पूजिवाद में ठहराओ नहीं आया बलकि जादा विकास हुआ चुकि जो ब्रिटेन वाले थे वो युद्ध में बिजी हो गए और युद्ध में उन्हें बहुत सारे जीजों की जरूरत पड़ती थी जैसे खाने की चीज़े हतियार हो गए कपड कर रहे थे इसलिए पूजिवाद में ठहराओ का दोर नहीं आया बलकि विकास हुआ है समय लाभ मिला है इनको जो आपके बड़े-बड़े व्यापारी घराने थे इन्होंने बहुत सारे इस्टाक जो एक्चेंज भी खोड़ लिये थे और बैंक जो है जीवन बीमा कमपनि यह सब भी प्रारंब कर दी गई थी उस समय दूतिय विश्युद्य के समय तो आपका पहला तो बिलकुल सही है कि दूतिय विश्युद्य में भारतिय जनता के लिए अभाव और अकाल की स्थितित्पन हुई थी लेकिन पूजी पतियों को फाइदा मिला था चूकि उस समय बहुत सारे चीज़े जो द्योगों में बनती हैं कपड़ा हथियार और बहुत सारे बी निर्वित खाने वाले चीज़े यह सब इनका डिमांड बड़ा था जिससे इनको फाइदा हुआ था तो दूसरा सही नहीं है पहला सही है नेक्स देखिए सबिने वग्यांडोलन के दौरान सरकार वा कांग्रेस के मद्य सांतिय स्थापना का कारिय की से सौपा गया था जब सबिने वग्यांडोलन चल रहा था उस समय आंदोलन के दौरान सरकारियों कांग्रेस के बीच सांतिय स्थापित करने का काम कौन कर रहा है पहला कर रहा है उस समय कवर्नर जनरल आपके इर्बिन थे इर्बिन और समिने वग्या अंदोलन चलाने वाले थे गाधी इन दोनों के बीच इर्बिन पैक्ट जिन्होंने जिनके प्रयास से संपन हुआ वो कौन है तो ये दोनों बेकती हैं आपके तेज बहादूर सप्रू भी है और MR जैकर इनहीं के प्रयासों से गाधी इर्बिन समझोता या जो दिल्ली बारता है ये कंप्लेट हुआ था 5 मार्च 1931 को नेक्ट देखें ब्रटिस भारत में 7 प्रांतों में अक्टूबर 1949 सिस्वी में कांग्रिस मंत्री मंडलों ने इस्तीफा दे दिया था इसके पीछे क्या यानि कि उन्होंने इस्तीफा दिया है उसके पीछे क्या कारण अच्छन नहीं नहीं होगा क्या कारण था ये बताना है आपको पहला है कांग्रेस कारी कारी समिती वायसराय लिन लिथ्गो ब्रटेन के युद्ध उद्देशों के विशय में संतूष जन्रक उत्तर बताना चाहते थे शलिए और चौथा करा की सभी बाते सहीं हैं ये आप लोगों के लिए काफे इंपॉर्टेंट है कन्फ्यूज मत होएगा हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि 1949 में जो आपके यहां के कांग्रेसी हैं इन्हों ने क्यों इस्तिफा दे दिया है मंत्री था वो था लिनलित गोने कांग्रेस के मंत्री मंडलों से बिनाव परामर्स के ही भारत को युद्ध में धकेल दिया था यही इसका सस्से महत पुड़कारर था ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ नेक्स देखे क्रिप्स मिशन के संदर में कांग्रेस ने क्या आपती थी क्रिप्स मिशन के संदर में कांग्रेस को क्या आपती है आपको ये बताना है पहला है डोमेनियन इस्टेट दूसरा कह रहा है प्रांतों को समझ से प्रिथक का अधिकार अच्छा प्रांतों को समझ पते सही हैं, आपको बताना है क्रिप्स मीशन से क्यूं कांग्रेस आप अत्ति वेगत कर रही है, क्यों उसका सपोर्ट नहीं कर रही है, क्या रेसन आपके अपके साफ से क्या है जो इसके दिमिदार हो सकता है, तो निसीर्दी आप लोगो दिखत नहीं होना ची यह हम लोग पहले ही ये चीज़े पढ़ चुके हैं खिजाब का क्रिप्स है ये सारी बाते करता है लेकिन साब बाद की बाते करता है ये कहता है कि युद के बाद आपको डोमीनियन स्टेट देंगे जो हमें मंजूर नहीं था ये कहता है प्रांतों से प्रांतों को संग से प्रिथक होने कादिकार है जो भारत को तोड़ देता इसलिए ये हमें पसंद नहीं था और यहां पे गवनर जनरल की सर्बुचता बनाए रखा गया जो की हमारे लिए घातक था यानि कि सभी बाते सही हैं ये सभी रिजन थे जो हमने आस्वविकार कर दिया था क्रिप्स मिशन को याद अंदोलन को अपना समर्थन नहीं दिया दूसरा कांग्रेश ने बैचारिक विरूद के बावजूद मुस्लिम लीग ने अंदोलन में सक्रिय भागी दारी की तीसरा साम में वादियों की भूम का इस अंदोलन में ब्यापक थी और चौथा करा उपर्युक्त सभी बाते सही हैं क्या आपका सत्य है आपको ये बताना है भारत छोड़ों अंदोलन के बारे में आप लोग काफी कुछ पढ़ चुके हैं तो आप लोगों को ये चीजे स्वाल्व करने में समस्या नहीं होनी चाहिए बताएंगे भारत छोड़ों अंदोलन के बारे में क्या है जो सत्य ह हो जाएगा तो निश्ची थी इसमें आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा चूंकि आप सभी को पता है कि आपका जो पहला है ये बिलकुल सही है कि भीम राउंबेटकर ने भारत छोड़ो आंदुलन का समर्थन नहीं किया था और दूसरा क्यों गलत है क्योंकि कांग्रे तीसरा दोनों ही सही नहीं है पहला और पहला केवल आपका सही हो जाएगा तो याद रखेगा वनली वनली वन आपका बिलकुल करेक्ट है नेक्स देखे उननी सो चीारीश में नहरु के नेतुरत में गठित अंतरिम सरकार में निम्रिखित में से किन बर्गों का प्रतनी ध तो था 1946 में नेहरु की नेतरत में अंत्रिम सरकार का गठन किया गया है आपको बताना इसमें कौन से बर्ग है जिनका प्रतनिधितो है और आपके सामने हैं options छे पहला है सिख दूसरा है इसाई तीसरा है पार्सी चौथा है मुसल्मान और पांचवा है अनुसुचित जाती औ उपरोगत सभी को अंत्रिम सरकार में नेहरु की नेतरत में किसको किसको मिला है आपको ये बताना है प्रतनिधितो और ये काफी आसान है निस्चिती सभी को मिलेगा सिख भी होंगे इसाई भी होंगे पार्सी भी होंगे मुसल्मान भी होंगे अनुसुचित जाती भी सवड हिंदू बर्ग को भी सदस्य मनुनित किया गया था पांच सवड हिंदू भी इसमें सामिल है नेक्स देखिए नेमने लिखित में कौन सा कतन है जो सही सुमेलित है कौन सा है जो सही सुमेलित आपको यह बताना है क्या फैजपूर का जो आपका अधिवेशन हुआ था य अध्यच्च द्वारा अध्यच्चता किया गया है कोलकाता का आपको बताना है कि आपका कौन सा है जो कि आपका सही नहीं है और ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है देखते हैं आप लोग इसका क्या उत्तर देने वाले हैं फटा फट उत्तर दीजेगा कौन सा हो जांब गए गएगा दिली की जो अध्यचता है यह सबसे युवा बेख्टी के द्वारा किया गया है और जो मात्र और मात्र 23 वर्स के थे और ओ थे आपके अबुल कलाम आजद जो 23 वर्ण की जो है 1923 में दिल्ली में हुए अधिवेशन की अध्यचता किया है और ये उस समय के सबसे युवा अध्यच थे 1930 की घटना है दिल्ली में अधिवेशन हुआ था अब लकलाम आजाद इसके अध्यच थे याद रखेगा सबसे युवा अध्यच थे 1949 में बढ़ती हुई राष्टी अंतर राष्टी परिस्थितियों में गाधी जी का मानना था कि आजादी हासिल करने के लिए जन संघर्ष का दूसरा दौर शुरू करना होगा तथा पिवेशन आंदोलन है तु अभी तयार नहीं थे बताएंगे 1949 में बढ़ती हुई राष्टी अंतर राष्टे परिस्थितियों में गाधी जी का मानना था कि आजादी हासिल करने के लिए जन संघर्ष का दूसरा दौर शुरू करना होगा तथा पिवे जन आंदोलन हे तु अभी तयार नहीं थे क्यों कि क्यों ऐसा था पह राष्टों मुख हो चुकी थी इसलिए तीसरा करा दोनों बाते सही है और चौथा करा कि कोई भी सही नहीं है आपको बताना है क्या है जो आपका सही हो जाएगा और यह भी आपके लिए बिल्कुल अंडरिस्टैंडिंग का प्रस्थन है नेश्ची थी आप लोगों को पत होना चाहिए कि 1949 में जनान दोलन ना छेड़ने का गाधी जी का जो निरड़े था उन्हें लग रहा था कि संगठन की जो छमता है वो जादा नहीं है संगठन की छमता का भाव है कांग्रेस और जनता दोनों संगर्ष के लिए भी तयार नहीं है रस्टाचार और अनुसासन नहींता के कारड कांग्रेस संगठन की कारचमता हरा सोन मुख हो गई है और इसलिए वो चाहते हैं कि अभी दूसरा जनान दोलन ना छेड़ा जाए दोनों बाते बिल्कुल सही है नेक्श देखिए माउंट बेटन योजना में क्या हासिल नहीं हुआ माउंट बेटन योज सभा गठित करने होगी दूसरा केरा सिंध तथा बलुचिस्तान में जन्मत संग्रेद्वारा या निश्चित किया जाएगा कि वह पाकिस्तान में मिलना चाहते हैं या नहीं तीसरा केरा पंजाब बंगाल तथा आसम के विभाजन है तो एक सीमा आयोक का गठन किया जाना और चौथा करा रजवारों को स्वाब इबेग से भारत या पाकिस्तान में सामिल होने की छूट थी बताएंगे माउंट बेटन योजना में क्या हासिल नहीं हुआ है यानि कि माउंट बेटन योजना के बारे में कौन सी बात है जो सही नहीं है आपको ये बताना है नेसी ये last moment चल रहा है जब भारत विभाजन की बाते हो रही है तो इस समय क्या है जो सही नहीं है तो याद रखेंगे केवल और केवल दूसरा जो है सही नहीं है चुकि सिंध और बलुचिस्तान के विधान मंडलों को ये निरड़े लेना था कि वो भारत में सामिल होना चाहते हैं या मतलब वो किधर जाना चाहते हैं उनकी इच्छा क्या है तो सिंध और बलुचिस्तान के संबंद में ये मैटर गलत है चुकि यहां के विधान मंडलों को ये निरड़े लेना था कि वो क्या चाहते थे इसके लावा जो उत्तर पस्षिम के सीमा प्रांथ है वहाँ पे ज चाहते हैं बाकी सही है कि मुस्लिम बहुत संख्या की अधिचाहे तो वे अलग अधिराज बना सकते हैं पर इसके लिए उन्हें अलग समिधान निर्वातरी सभा गठित करनी होगी पंजाब बंगाल तथा सम में विभाजन है तो सीमायों का गठन किया गया रजवारों को अब भी उनके स्वाविबाग पे छोड़ दिया गया कि वो भारत में रहना चाहते हैं या पाकिस्तान पे नेक्स देखिए निम्रखित नेताओं में से किसने दुतिये गोल में सम्मेलन में भाग नहीं लिया था आप लोग किया उत्तर देने वाले हैं इसका आप सभी को पता होगा गाधी जी दुतिये गोल में सम्मेलन में गये थे और किस जहाज से गये थे यह क्वेसन भी आता है तो राजपूताना जहाज से गये थे राजपूताना जहाज का नाम था राजपूताना याद रखे enterprise- कभी पूछ लेता है कि वहाँ जाने के बाद वो कौन से पाइलस में ठहरे थे कभी कभी पाइलस भी पूछ लेता है तो अगर आपको याद है तो कमेंट कीजेगा फिलाल तो यहां बताना है कि दुतिय गुल में समेलन में कौन सामिल नहीं हुआ है तो आपके गाधी जी तो उनके साथ महादेव देशाई भी गए थे, मदन मोहन मालविय भी गए थे, देवदास गाधी भी गए थे, और घंस्याम दास बिडला भी गए थे, साथी सरोजनी नाइडू और मेरा बेन भी गए थी, लेकिन आपका कौन नहीं गया था, राजीन प्रसाद इसमें सामिल नही थे, तो याद रखेंगे, आपका अबसे नवर फोर सही नहीं है, एगला कुईशन, और ये भी काफी इंपोर्टेन्ट है, निमलिक्त में से कौन सा सुमेलित नहीं हैuencia जो सुमेलित नहीं है, क्या भारती जलसेना अधिनियम 1927, क्या भारती जलसेना अधिनियम 1927 में बना था क्या सभीने वग्यांदोलन 1930 में शुरू हुआ क्या दोतिये गोल में समेलन 1931 में हुआ क्या सामप्रदाइक निरड़े 1931 में हुई आपको बताना है क्या है जो सुमेलित नहीं है देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं इसका फटा फट उत्तर दीजेगा बहुत इंपोर्टेंट है और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा कि आपसर नंबर जो आपका फोर है ये सही नहीं है चुकि सामप्रदाइक निरड़े 1932 की घटना है तैंतिस की नहीं बाकी बाते बिल्कुल ही सही है इसमें आप लोग को कोई दिकत नहीं होना चाहिए निमने घटनाओं को काला नुकरम में विवस्थित कीजिए आपको बताना है कूट की सहायता से की कौन सा है जो सही रोप से विवस्थित है ये सारी घटनाएं आप लोग पढ़ चुके हैं इन सब का इयर आप लोगों को याद होगा तो अब इनको इयर के हिसाब से फटाफट लगा दिजे करम में पहला है साइमेन आयोक की नियुकती दूसरा है जलिया वाला बाग हत्याकान तीसरा है महत्मा गाधी की दांडी यात्राव चौथा है फिरोशा मेहता की मृत्यू बताएंगे सही करम क्या हो जाएगा तो चलिए इयर में बता देती हूँ पांच नमंबर 1915 को हुआ है फिरोशा के मृत्यू दांडी मार्च आप सभी को पता होगा ये 12 मार्च को शुरू किया था गाधी जी ने 12 मार्च 1930 की घटना है 12 मार्च 1930 को इन्होंने किया जलिया वाला बाग हत्याकान तेरह अप्रैल 1919 की घटना है और साइमेन आयोक की नि 1927 में हुई थी तो इसे साफ से आपका क्या हो जाएगा सबसे पहले आपका फोर हो जाएगा दूसरी नमबर पे आपका जलिया वाला बाग यानि की चार दो एक और तीन सबसे लास्ट में आपका आएगा थिरी यानि की 12 मार्च 1930 इस तरह से आपका जो सही उत्तर है वो है आगे बढ़ेंगे और देखेंगे मारा अगला क्वेस्टन आई एने की अधिकारियों पर मुकदमा चलाये गया था आई एने की अधिकारियों पर मुकदमा कहां चलाये गया था पहला है लाल किला जो कि दिल्ली में है दूसरा कह रहा है ग्वालियर फोर्ट में तीसरा कह आमेर फोर्ट जैपुर में और चौथा कह रहा है कि आगरा का फोर्ट ये तो काफी आसान है आप सभी को पता होगा इंडियन नैशनल आर्मी जिसको आजाध हिंद फौज कहते हैं इसके उपर जो मुकदमा है ये काफी फेमस मुकदमा है जो कि आप सभी को पता है कहां next question देखे फिर से करम लगाने वाला है आपके सामने है options और आपके सामने कूट भी है आपको इसको देखना है और करम में बता देना है केरापूना पैक्ट, गाधी इर्बिन, समझोता, क्रिप्स, मिसन और सबिनेव ज्यान दोल सभी को ये year याद हो चुका होगा क्योंकि मैं सबका year पढ़ा चुकी हूँ तो आप लोगों को बिल्कुल भी समस्या नहीं होना चाहिए क्या होगा जो आपका सही हो जाएगा आपको ये बताना है आप लोग इसको बता सकते हैं तो जैसे सबिनेव ज्यान दोलन आप सभी को पता है 1930 की घटना है क्रिप्स मिसन 1942 की घटना है गाधी इर्बिन समझोता 1931 की घटना है इसको अगर देखेंगे 5 मार्च 1931 पूना पैक्ट 1932 की घटना है अब देखें क्या हो जाएगा तो आपका सबिनेव ज्यान दोलन जो है यह आपका सबसे पहले होगा चार सबसे पहले हो जाएगा उसके बाद आपका हो जाएगा 1931 की घटना यानि की आपका दूसरा हो गया और उसके बाद आपका हो गया क्रिप्स मेशन आपका सबसे लाश्ट में आएगा और उसके पहले आपका 1931 और 32 में आपका पूना पैक्ट होगा है यानि कि आपका 4213 आपसन नमबर C बिल्कुल सही है 4213 हो जाएगा यानि कि सबसे पहले सबीने वग्यान दोलन उसके बाद आपका गाधिर भीन समझाता उसके बाद पूना पैक्ट और फिर आपका क्रिप्स मिशन आपका उसन नमबर C बिल्कुल सही है नेक्स देखे मुस्लिम लीग यूम भारती राश्टे कांग्रेस के वीच राजनीतिक गतिरोद को दूर करने के लिए सी आर फार्मूला किसने बनाया था आपको बताना है मुस्लिम लीग यूम भारती राश्टे कांग्रेस के वीच राजनीतिक गतिरोद को दूर करने के लिए सी आर फार्मूला किसने तयार किया पहला है जवाहलाल नहरू दूसरा है राज गोपालाचारी आसान है और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा कि ये सी आर फार्मूला किसने बनाया है लिए सी थी कौन है राज गोपालाचारी आगी बढ़ेंगे और हमारा अगला क्वेस्टन देखेंगे निमलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है बुड डिस्पैच घोष्णापत्र के 1814 में आया हंटर आयो के 1882 में आया सैलर आयो के 1818 का है क्या सारजेंट आयो का 1944 का है बताएंगे कौन सा है जो आपका सही सुमेलित अच्छा सही सुमेलित नहीं है तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको हम कर दे रहें 1854 अब बताएंगे कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है और इसमें से जो सुमेलित नहीं है आपको वही बताना है यह सारे सिछा पे आयोग है सभी को पता होगा पहला आयोग बुड डिस्पैच था उसके बाद हंटर फिर सैडलर और फिर सार्जेंट जिसमें से जो आपका सैडलर है यह कब आया है 1817 नहीं बलकि 1917 में आया 1917 में इसलिए गलत हो गया है बाकी बात यह आपकी बिलकुल सही है बुट 1854 में आया है डलोजी की टाइम में हंटर जो है 1882 में रिपन की टाइम में सार्जेंट 1944 में आया है सैडलर अठार सो नहीं 1917 की घटना है स्वतंतरता पूर्व भारत में निम्रिकित में से किसने केंद्रिय विधान सवा में स्वराज दल का समर्थन किया स्वतंतरता पूर्व भारत में निम्रिकित में से किसने केंद्रिय विधान सवा में स्वराज दल का समर्थन किया था आपको ये बताना है पहला कह रहा है एम जिन्ना दूसरा कह रहा है मौलाना अबुल क्लामाजार तीसरा कह रहा राजियन प्रसाद और चौथा कह रहा जवाहलाल नहरू बताएंगे कि स्वतंतर तापूर भारत में निम्खित में से किसने किंडरे विधान सबा में सुराज दल का समर्थन किया तो बताएंगे क्या हो जाएगा जो आपका सही हो जाएगा और यह भी आपके लिए बहुत ही महर्पूर है याद रखेगा यहाँ पे जो सपोर्ट कर रहे हैं वो जिन्ना कर रहे हैं चूंकि स्वराजी कांग्रेस से अलग हो रहे हैं यह परिवर्तनवादी है और यहाँ पे चाह रहे हैं कि हाँ यह लोग दूर हो इसलिए इन्होंने सपोर्ट किया है स्वराजीयों को यह में जिन्ना किस वर्स बंगाल के मिदनापुर जिले में जातिय सरकार की अस्थापना हुई थी किस वर्स मिदनापुर जिले में जातिय सरकार की अस्थापना हुई है 1949, 1940, 1941 और 1942 फटा फट दीजेगा उत्तर की सबर्स बंगाल के मिदनापुर जिले में जातिय सरकार के अस्थापना हुई है और आप सभी को पदा होगा कि गटना है 1942 में यह हुआ था याद रखेगा 1942 में मिदनापुर में समनांतर सरकार या जातिय सरकार जब भार छोड़ो आंदोलन चल रहा था उस दर्मियान आपने देखा था कई जगा पे समनांतर सरकारे बनाई गई थी निमलिकित में से किस किस की समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में आपको बताना है निमलिकित में से किस केस की समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में अलवर्ट, आइंस्टीन, एच, जी वेल्स, हेराल्ड और रोजवल्ट ने सानभूति पोर्ट टिपड़ी किया है पहला करा आई एन्ने मुकदमा दूसरा लाहर सर्यंत मुकदमा तीसरा मेरर सर्यंतर केस और चौथा कोई नहीं पताएंगे किस की बात हो रही है तो ये भी मेरर सर्यंतर केस के मावले में सरकार ने देज भर में कई कम्यूनेस्टों को गिरपतार किया था राज़वरो का मुकदमा उन पर चलाया गया था जिसका पूरे संसार में चर्चा हुई और उनके समर्थन में सहनभूति पोड़बक टिपड़ियां भी आई थी मेरर सर्यंत यहां पे होना चाहिए था आपका रॉलेट सत्यागर होना चाहिए था रॉलेट सत्यागर होना चाहिए था रॉलेट सत्यागर होना चाहिए था रॉलेट रॉलेट सत्यागर होना चाहिए था रॉलेट रॉलेट सत्यागर होना चाहिए था रॉलेट रॉलेट सत्यागर होन 1919 में हुआigonяет 1920 नहीं है इसलिए आपका 4 सही नहीं है बाकी बाते बिलकुल सहीढ़ी है नेक्श झी खिलाफात अंदूलन के प्रमुखनेता निम्री कित में से कौन थे मौलाना अम्हम्मद अली और सौकत अली दूसरा करा महम्मद अली जिन्ना और सौकत अली तीसरा करा मौम् अबुलकलामाजाद और रफिय अमेद किद्वई और चौथा करा रफिय अमेद किद्वई और सौकत अली तो यह तो बहुत फेमस फिसनाल्टी है हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि खिलाफत आंदोलन से जुड़े हुए हैं मौलाना मुहम्मद अली और सौकत अली 23 में सुराज पार्टी का गठन किया था मोतिलाल नहरू और सियार दास ने नेक्स्ट कांग्रेस के विरुद्ध खान अब्दुलगफार खान द्वारा प्रारम किये गया अंदोलन का क्या नाम था लाल कुर्टी या कुट इंडिया या खिलाफत या उप्रुक्त में से के विरोध में रविनना टाइगोर ने नाइट हुड की जो उनका पद है उसको त्याग दिया था पहला है रॉल एट टैक्ट दूसरा है जलिया वाला बागनर संहार तीसरा साइमन कमिक्सन और चौथा एकरिप्समिसन ये भी आपके लिए आसान है और आप सभी को इसका उ समबंद में कौन सी बात है जो सही आली पद्धती क्या था पहला है बधुआ मजदूर दूसरा है किसानों के सोचर से जुड़ा हुँद तीसरा छुवा छुवा चौथा कहरा आसे 6 से जुड़ा हुआ है बताएंगे हाली पद्धती का संबंद किस से है तो आप सभी को इस जनन सरस्वती बंकिम चंद्रमुकर जी और जय प्रकास्ट नाराइड पताएंगे कौन है अखिल भारते किसान सभा के संस्थापा का देच अखिल भारते किसान सभा के स्थापना 1936 में किया गया है और 1936 में किस ने किया है स्वामी सहजानन्द सरस्वती ने लंदन में आज निम्रिकित में से गोल सम्मेलनों में से किसमें महात्मा गाधी गए थे यह सभी को पता होगा महात्मा गाधी किसमें गए थे या कांग्रेस ने किसमें उपस्तिती दर्ज कराई थी प्रत्थम दुतिये तृतिये या किसी में नहीं तो यह सभी को पता होगा कि सिर्फ और सिर प्रदुतिये गोल में सम्मेलन में गांधी ने कांग्रेस का प्रतने धित्व किया था निमने कित्में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारते रियास्तों के प्रति अपनी नीती की घोशना किया है नाकपुर अधिवेशन में गया अधिवेशन में कुलकाता अधिबेशन में या लखनव अधिबेशन में तो बताएंगे विश्चा लोग बहुत इंपोर्टेंट है आप सभी को पता होना चाहिए 35 अधिबेशन में जो की नागपुर में हुआ था 35 अधिबेशन इसी में कांग्रेश ने पहली बार देशी रियास्तों के प्रति अपन अधिबार अपनी नीतिकी घोष्णा की कांग्रेश ने निम्रेखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है मोतिलाल नहरू क्या ये नहरू रिपोर्ट से जुड़े हैं एमके गाधी क्या चंपारन अंदोलन से जुड़े हैं क्या में जिन्ना खिलाफत अंदोलन से जुड़ बलकि Muslim League से जुड़े हुए हैं तो आपका क्या हो गया ये गलत हो गया Muslim League से जुड़े हैं खिलाफ अतांदुलन से त्वाली बंदू है मोतीलाल नहरू रिपोर्ट तस्तूत करते हैं हमके गाधी चमपारन है और बोस ने फारवर्ट बलाग की स्थापना 1949 में किया था नेक्स्ट क्वेस्टन सोमेंद्र नाथ टाइगोर द्वारा स्थापित दल का क्या नाम है प्रसने आप लोग साल्ब कर चुके हैं देखते हैं क्या उत्तर देने वाले हैं सोमेंद्र नाथ टाइगोर द्वारा स्थापित दल का क्या नाम है भारती बोल सेविक दल, क्रांतिकारी सामयवादी दल, बोल सेविक लेनिनिस दल या आतिवादी लोग तंत्रबादी दल पताएंगे किस से जुड़े हैं सोमेंद्र नाथ टाइगोर तो ये याद रखेगा सासेन का नाम है और सास इनकी दल का भी नाम है क्रांति कारी साम में वादी दल से जुड़े हैं सौमेंदर नाथर टैकोर अगला क्वेस्चन देखते हैं विचलोग 1924 का बंगाल का तार केस्वर अंदोलन निम्लिवी केस्वर अंदोलन हुआ है यह आंदोलन किसके विरुद हुआ है आपको यह बताना है और आपके सामने आफसन मंदिर में वरष्टाचार हिंसार राजनेतिक नेताओं के गिरपतारी या सामप्रदाइक ताका वर्स ताएंगे आपका तार केस्वर अंदोलन किस से जुड़ा हुआ है जो की आपके बंगाल का है बंगाल में याद रखेगा आपका जो हुगली जिला है यही पेस्थित है आपका तार केस्वर सिव मंदिर जहां पे थे भरष्ट पुजारी और भरष्ट पुजारियों के भर 1949 में जारी की गई दीपावली घोशना पत्र के संबंद में क्या सई 1949 में जारी किया गया दीपावली घोशना पत्र किस से जुड़ा हुआ है पहला है संप्रदाइक समस्या से दूसरा डोमिनियन इस्टेट से तीसरा स्रमिक नेताओं से चौथा अस्य प्रिस्यता से पताएं 31 अक्टूबर 1929 को लाड इर्बिन ने एक वक्त अब जारी किया था जिसको दिल्ली घोशना पत्र कहा गया है और यहाँ पे जो हुनों ने कहा कि आप लोगों को हम डोमेनियन इस्टेट देंगे लेकिन आपको क्या करना होगा उनकी हिसाफ से करना होगा तो यह क्या है डोमे इर्बिन ने जारी किया है नेक्स देखिए गाधी जी को वन मैन बाउंडरे फोर्स कहकर किसने संबोधित किया था चर्चिल इटली मांट बेटन या साइमेन आप सभी को यह पता होगा बेहद इंपॉर्टन क्वेस्चन है सभी को पता है कि 3 जून 1947 की घोशना जो कि मांट संप्रदाइक हिंसा में बृद्धी हो गई थी यहां से लोग पाकिस्तान पाकिस्तान से भारत आए बेजे जा रहे थे लाए जा रहे थी दर्मियान बहुत जादा कतल्याम हो रहा था और भारत विभाजन की खबर से तो गाधी जीने की इच्छा ही समाप्त हो गई लेकिन उन्होंने इन संप्रदाइक दंगों को समाप्त करने में बहुत ही महत्पूर योगदान दिया और उनकी इस योगदान से खुस हो करके जो माउंट बेटन है उन्होंने कहा कि महात्मा गाधी वन मैन बाउंडरी पोर्स हैं याद रखेगा आपका ओप्शन मर्थी बेलकु सभी को इसका उत्तर पता है बचा लोग इसमें तो दिक्कत नहीं होना चाहिए कि कौन सा दिवेशन है नेशी थी 1917 का कोलकाता दिवेशन जिसकी महिला ध्यच थी एनी बेसेंट इनी को चुना गया था एनी बेसेंट कोलकाता दिवेशन उन्नी सो सत्रा कामा गाटा मारू क् द्योकेंद्र था एक बंदरगा था एक जहाज दाया सेना की एक टुकडी रिपेटिर प्रस्न है और आप सभी को इसका उत्तर है पता कि कामा गाटा मारू प्रक्रड आप लोग पढ़ चुके हैं 1914 की घटना है जब सिंगापूर से बहुत साले भारती एक जहाज बैठ कर क 1946 के cabinet mission का नेत्र तो किया गया था 1946 का जो cabinet mission है इसका नेत्र तो किसने किया है पहला है पैठिक लारेश दूसरा है लेनलित गो तीसरा है वेबल और चौता है साइमन 24 मार्स 1946 को cabinet mission भारत आया था जिसमें तीन सदस थे एक थे इस्टेपोर्ड क्रिप्स जो की उस समय बोर्ड आप ट्रेड के अध्यच थे बोर्ड आप ट्रेड के यानि की व्यापार बोर्ड के अध्यच थे आपके क्रेप्स दूसरे थे पाथिक लारेंस जो भारत सच्चिव थे और तीसरे थे अलेकजेंडर जो नौ सेना मंत्री थे ये तीनों लोग आये थे और इसमें अध्यचता क जिसमें बाल गंगा धरतिलक ने भाग लिया था वो कौन सा है अंतिम अधिवेशन कौन सा है जिसमें बाल गंगा धरतिलक सामिल हुए थे आपको ये बताना है पटाफट दीजेगा उत्तर आपका क्या हो जाएगा पहला है कोलकाता अधिवेशन 1906 दूसरा है सूरत अधिवे जिसमें वो भाग लिये थे। इसके बाद 1920 में इनकी मृत्ति हो गई थी। महात्मा गाधी ने अपनी पुस्त्तक में 21 में ब्रिटिस पालियमेंट को बांज और वेस्या कहा है? त्रुत दूसरा है स्वराज और तीसरा है आपका स्टोर आफ सत्याग रही यहापी हिंद शुराज होना चाहिए था हिंद सुराज आपको पताना है कौन से पुस्तक में इनुने लिखा है कि जो विट्रिफ पार्लियमेंट है ये वाज है ये व्ययस्या है याद रखेगा य और ये पुछतक इन्होंने कब लिखा था जब इंग्लेंड से दच्छिड अफ्रेका की यात्रा कर रहे थे तब जहांज उन्होंने हिंद स्वराज लिखा था और इसमें इन्होंने लिखा कि ब्रिटिस पार्लियमेंट बाज और बैस्या जैसी है जलियावाला बाग कांग् समिती की रिपोर्ट का जो प्रारूप है किसी सौपा गया लिखने के लिए कांग्रेस ने किसको सौपा है जवाला नहरू को महत्मा गाधी को सियरदास को या फजलोल हक को बताएंगे विचलों कौन है जो की जांच रिपोर्ट का प्रारूप लिखने का कारे किसको दिया तो याद रखेंगे कि आप सभी को पता है 1319 को जलिया वाला बाग हत्या कांड हुआ था जिसमें बहुत सारे हजारों दोस लोग मारे गए थे इसके जांच के लिए एक समिती बनाए गए थी और इस समिती का प्रारूप लिखने के लिए कांग्रेस ने महात्मा गाधी को सौ अंधा देनी वाले मुस्लिम बेक्ति कौन है ये क्वेस्टन कई बार आयों के द्वारा पूछा गया है पहला है सौकत अली दूसरा है मुहम्मद अली जिन्ना तीसरा मौलाना एक याजाद और चौथा म. अंसारी याद रखेंगे एक अगस्त तुनीस सो बीस को बाल गंग अधी के साथ सौकत अली ने उनके अर्थी को कांधा दिया था या उठाया था याद रखेगा सौकत अली नेक्स्ट काकोरी केस की अभियुक्तों के बचाओ है तो किसकी अध्युक्ता में एक समीती का गठन किया गया था काकोरी जो अभियुक्त है इनको बचाने के लिए जो है समिती बनाई गई है आपको बताना है यह किसकी अद्थचता में बनाई गई थी पहला आचारे नरेंदर देव दूसरा है गोबींद बल्लपन तीसरा है चंद्रभान गुपत और चौता है मोतिलाल नहरू आपको बताना है तो याद रहेंगे आपका जो आपशन है यह सही हो जाएगा मोतिलाल नहरू ने गोबिंद बल्लपंत को जो है समिती का गठन करने की अधिशिता दी थी कि आप अपनी अधिशिता में समिती गठन कीजिए और काकोरी केस में फसिवे लोगों को बचाएए दी मैन हूः डिवाइड़ इंडिया पुस्तक के लेखर कौन थे दी मैं हूः डिवाइड़ इंडिया बहुत इंपॉर्टन कुस्चन है कई बाराव पुछा गया है मौलाना बुलकलामाजाद डाक्टर राजिन प्रसाद रफिक जकारिया या लायरी काउंसिल और डोमीनी के लिपेर पताएंगे कौन है जिन्होंने दमा एन हो डिवाइड़ इंडिया नामक पुष्टक लिखी है और ये भी आप सभी को पता होना चाहिए बेहद इंपॉर्टेंट प्रस्न है आज के बाद ये बिल्कुल लर्न कर लिजेगा आपका आपसन नमबर जो ठी है को आसे विकार कर दिया और कहा अब मैं अपनी मा की दूद को प्योंगा आपको पताना है कौन है जो ये इस तरह के भावुक सब्दों का प्योग कर रहे हैं भगत सिंग है राजगुरू है भगत सिंग है अस्फाक उल्ला खां है और राज प्रसाद बिस्मिल है कौन से वो कश में फुहां सी दिया गया फालजाबाद में राजेंदर लाहडी को भी केसस से दिया गया था गूंडा में तो याद रकहेगे बचा लोग कौन है ड्राहम प्रसाद बिस्मिलमिल म्लिकित में से किसने गाधी इरुपिन सम्झार कहा आपको बताना यंदकित इसे वो एक मात्र सांतवना पुरसकार है इसके अलावा और कुछ भी नहीं है तो आपका पहला अप्सन है S.C. बोस दूसरा L.N. कैम्पबेल तीसरा है जांसन बिहार निधन जांसन बिहार यहां पे होगा जांसन हरनी मन और आपका चौथा है सरोजनी नाइडू आपको पता कि इसने कहा सांतवना पुरसकार है इससे जादा और कुछ भी नहीं है तो याद रखीगा यह कौन है आपसन नंबर जो आपका टू है L.N. कैम्पबेल ने बात कही है जो की एक ब्रटिस लिबरल पार्टी के नेता है आपको बताना है भारती स्वतंतरता जो विधियक है इसको राज की स्वतंतरती का प्राप्थ हुई थी 18 जुलाई 1947 को 19 जुलाई 1947 को 20 जुलाई 1947 को 21 जुलाई 1947 को फटा फट देजेगा उतर भारती स्वतंतरता विधियक को राज की स्वतंतरती का प्राप्थ हुई थी और ये बहुत इंपोर्टेंट है कई वारायो के द्वारा पूछा गया है ये स्ववकृति मिली है आपकी 18 जुलाइ 1947 को याद रखियेगा भारत ये स्वधिनता विधेय को 4 जुलाइ 1947 को ब्रटे संसद में प्रेस किया गया था लेकिन इसको स्ववकृति कराउन ने 18 जुलाइ को दिया है महात्मा गाधी की लोक प्रेता और सम्मान की पराकास्था माना कौन है जो कह रहे है कि गाधी जी की सम्मान की पराकास्था है लोक प्रेता की पराकास्था है और आपको बताना है ये बात किस निकाह है कराची अधिवेशन के बारे में सर्दार बल्लब भाई पटेल या सर्दार किसन सिंग पताएंगी बचलोग आज का आखरी क्वेस्टन है और काफी इंप्वाटेन फ्रस्टन है फटाफट दीजिएगा उत्तर और याद रखें कि आपका क्या सही हो जाएगा सुबास चंद्र बोस ने कहा कि गाधी जी की लोग प्रियता और सम्मान की ये पराकास था है तो मीध्यव चलोग आज आप लोगों को 50 क्वेस्टन का ये स्रिंखला अच्छा लगा होगा और आप लोगों ने काफी कुछ सीखा होगा पुराना रिबिजन किया होगा और भी जादा मेहनत को बढ़ा दीजी आप लोगों के लिए कांटिन्यू मेहनत किया जा रहा है सभी विसे आप लोगों को प्रदान करने की कोशिस की जा रही है आप लोग मेहनत करते रहेंगे तो हमारा भी उस्सा बढ़ता रहेगा अगर आपनों के मेहनत में कमी आएगे तो उससा वर्धन नहीं होगा तो इस से मेहनत कीजी और ज्यादा अच्छा रिजल्ट दीजी और बहतर परयास कीजी आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे ऐसे सांदार प्रस्णों के साथ थाइंक यू थाइंक यू आप सभी को